इस वीडियो में दी हुई जंकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछे, अगर आप इस वीडियो को देखर किसी दवाई का उप्योग करते ह यह influenza से जुड़े लक्षनों का प्रभावी धंग से इलाज करता है और यह कान के विकारों जैसे tinnitus, कान में दर्द और बहरापन को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक उत्कृष्ट उपाई है इसमें सूजनरोधी गुण होते हैं और यह गठिया के दर्द से राहत दिलाता है इस उपाई का उप्योग करके रक्तसराव और कमजोर स्मृती समस्याओं का भी इलाज किया जा सकता है चलिए जानते हैं इसके कुछ फाइदों के बारे में एक चक्कर और चेतना की हानी के साथ गंभीर सिर्दत को कम करने में प्रभावी दो आखों में सूजन और दर्द सहत आखों के संक्रमन के इलाज में उप्योगी 3. इसका उप्योग कान के संक्रमन के साथ साथ बहरेपन और श्रवन चक्कर के इलाज के लिए भी किया जा सकता है 4. भारी सांस लेने और तेज नाड़ी दर की स्थितियों के इलाज में सहायक 5. एक जिमा, खुजली और छाले जैसे तवचा विकारों के इलाज में सहायक विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को जरूर लाइक करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को और नोटिफिकेशन पर सेट करें